Hello Family ! तो आज हम लोग करने माले हैं DM & DF के बीच में conversation, messages & music decks के साथ तो यह गाइस, divine, feminine messages & music और यह है divine masculine messages & music तो बहुत सारी बाति होंगी गानों के मतलब से तो आपको बहुत सारे गाने मिलेंगे सुनने के लिए जो आपके DM आपको देना जाते हैं और बहुत जादा मैसेज़ भी तो बहुत इंट्रेस्टिंग रहने वाला ही गाईज यह मेरा डेक मने काफी पहले बनाया था लेकिन यह मुझे कहीं मिला ही नहीं रूम रेनोवेशन में पतानींगा जला गया तो आज मनें इसको ढूंड निकाला और मैंने सोचा कि यही यू कर पाई तो जरूर कीज़ेगा क्योंकि काफी ज़्यादा एफ़र्स लेती हूं आपके लिए रोज अवेलेबल होने के लिए अफ्ते में एक बार नहीं हो पाती हूं क्योंकि आप लोगों को भी बताएगा क्लाइंट्स आ जाते हैं तो मुझे उनको भी लेना होता है और क कुछ टाइम अपने आपको भी देना जाती हूं ठीके गाइस तो लेट्स टार्ट सबसे पहले देखेंगे कि डीएफ डीएम को क्या कहना चाती है इस डेक के थ्रू तो आपके बर्निंग कोशिंस आपके सवाल क्या है आपके डीएम से वह अपने मन में सोची और देखेग तो काफी जादा कार्ज निकल के आए है ये लंबी रीडिंग जा सकती है गाइस पर पहले देख लेते कि कौन से गाने आए है दो ही राउंड लेंगे इसके लेगिन बहुत सारी बाते आपको क्लियर हो जाएंगे लोग कहते हैं पागल हूं मैं ये भी न जानू दिल उटा मैंने अब किसी की ना मानू चैन देकर कि मैंने बेचैन या ये ली है मींदे उडाकर मैंने तुमसे वफाए की है कसम की कसम है कसम से जी रहे है हम तेरे दम से अब ये प्यार नहोगा फिर हमसे कसम की गया है कसम हमको प्यार है सिर्फ तुमसे बहुत सारे मेसेज़ आप कर लो को कह रहे है किerem सब्सक्राइब कर लोग हों कही कि कि अ पर पर कन्यक्शन के वजह से ही आज में जिना हुँ बहुत ज़्यादा मैसेज है इस connection में आपके words में काफी जादा चीजे दिखाई दे रही है मुझे यहाँ पर इस गाने में और फिर ये भी एक बहुत सुन्दर सा गाना है मेरी नजर का सफर तुछ पर ही आके रुके कहने को बाकी है क्या कहना था जो कह चुके मेरी निगाहे हैं तेरी निगाहों में तु तुछ से ही चुप चुप कर तेरी आखे पढ़ती हूँ कौन तुछ से प्यार करेगा जैसे मैं करती हूँ इतना सुन्दर गाना है ये भी और ये भी मुझे बहुत जादा अच्छा लगता है इसका एक secret reason आपको बताऊंगे पहला गाना जो मैंने अपने DM के लिए निकल आते हैं और सबसे जादा आप कह रहे हो कि भई मैं समझती हूँ तुम्हाई बातों को तुम्हें लगता है कि मतलब मैं फोकस नहीं करती हूँ मैं तुम्हें नोटिस नहीं करती हूँ तुम्हाई आखों में क्या है मुझे समझ नहीं आता है तुम मुझसे जूट कह कर निकल सकते हो कि तुम मुझसे प्यान नहीं करते हो मैं तुमाही आख में देखकर समझूंगी नहीं आप उनको साफ-साफ कह रहे हो कि उनको ज्यादा नहीं पता है जितना आपको पे इंट्रेस्ट है और जितना आप उनको समझते हो और जितना आप उनको जानते हो उनको कि नॉलिज तक नहीं है जो आप उनको जानते हो इस दुनिया में कोई उनको जान नहीं पाएगा और ये सच है गाइस वो कभी दिखे जमीन पे कभी वो चांद पे ये नजर कहे उसे यहां मैं रखलू बांध के इस एक सास में धड़कनों के पास में हाँ पास में घर बनाए है ये भूले जहां बहारा बहारा दिल पहली बार है इतना सुन्दर गाना है फिर से कहीं न कहीं आप लोगों को ऐसा लग रहा है कि आप उनको सब टाइम देखना चाहते हो अपने पास महसूस करना चाहते हो सब जगा उनके साइंज मिलते हैं आपको और ये सब आप बतान चाह रहे हो और आपको लग रहा है कि वह आपके इतने पास है फिर भी पास नहीं है और आप उनको अपने पास ही रखना चाहते हैं और किसी के साथ शेयर नहीं करना चाहते हैं कितने सुन्दर और रोमांटिक लव लेटर जैसे आपके मैसेज़ आ रहे हैं देखते हैं पहला है आखों में आखे तेरी बाहों में बाहे तेरी मेरा न मुझ में कुछ रहा हुआ क्या बातों में बाते तेरी राते सोगाते तेरी क्यों में तेरा सब ये हो गया हुआ क्या मैं कहीं भी जाता हूँ तुमसे ही मिल जाता हूँ कितना सुंदर गाना अगेन तो वो साफ स कह रहे हैं गाइस की वो आपके अल्रेडी हो चुके हैं मतलब हर बात वो जब करते तो आप ही की बात निकलती है घुमा फिरा के एक गाना मुझे मतलब है की सुनाई दिया तो चैनल्ड सॉंग था जैसे डूसरो की जूटी-मूटी आई तिंग वो आपको गाना पता होगा, शाथिया का गाना है दूसरो से जूटी-मूटी दूसरो का नाम लेके फिर तेरी बाते करना याराराँ से दिन करना यह गाना बहुत जादा भी आ तो में को सब जगा कहीं भी जाती थी मेरे सिटुएशन से रिलेटेड सिफ गाने ही सुनाई देते थे तो सबसे पहला डेक जो मैंने बनाया वो गाने वाला ही डेक बनाया दोनों के लिए हर पल टूंडे नजर तुमको ही जाने मन हद से बढ़ने लगा मेरा दिवाना पन दि मुझे रात दिन तुमारा ही कहाल है क्या करूँ प्यार में दिवानों जैसा हाल है साइए बहुत ही सुन्दर गाना है ये भी तो मुझे यहां पर काईज दिखाई दे रहा है कि आपको बहुत जादा मिस्किया जारा है सब जगा आपको ढूनने की कोशिश की जारी आप से similar कोई बंदा मिल जाए तो दिल को खुशी हो जाए और गाइस मैंने ये experience भी किया है जब मैं काशी विश्वनात के लिए गई थी वारा नसी तो मुझे कही कही काफी जादा ऐसा लग रहा था में DM के similar शकल वाले लोग दिख रहे थे तो हमको इतना जादा ठंडक लग रहा थ तो एक ये sign मेरे लिए काफी जादा जरूरी भी था और आप लोग के लिए भी जरूरी है और DM के लिए ज़रूरी है जब उनको आपके जैसा similar मिलता है ना तो उनको भी बहुत जादा खुशी होते हैं जो आपके सामने बिलकोल डिनाई करते हैं और मैं अग्री कर सकती हू इसको openly जब मैं DM energy में जाकर आई हूँ तो yes उनको बहुत जादा खुशी होती है आप बार बार आप के जैसे शकल वाला कोई मिलेगा तो उससे बात करना चाहेंगे उसको जानना चाहेंगे उसका नाम जानना चाहेंगे inquisitiveness बहुत जादा हो जाती है anxiety बहुत जादा हो जा है दिल को है गम क्यू आख है नम क्यू होना ही था जो हुआ है उस बात को जाने ही दो जिसका निशा कल होना हो हमेशा यह गाना बहुत जादा negatively आता है लेकिन आज परली बार जिंदकी में आपके DM बोल रहा है कि हम पास को रहने ही देते हैं जो भी हुआ यह टुइन फ्ले जान बहुत जाने होना है तो बहुत अच्छा सौंग आया है और बहुत पॉजिटिव सेंस में पहली बार आई होप गाईस मैं इक और देखूंगी कि आप क्या कहना चाते हो अगर इक दो गाने और निकल गए तो आप लोके लिए भी यूसफुल होगा मेरी लिए भी तो चलिए गईस देखते हैं कि और एक आप क्या कहना चाते हो अपने डीम से तो एक और आ गया है और बापरे काफी गाने आ गए है बट स्टिल लेट सी क्या मेसेज़ों आते हैं मैं जान भी वार दू हरजीत भी हार दू कीमत हो तुझे बे इंतहा प्यार दू सारी हदे अब मोआ काही नहीं मुझे यही मैसेज आ रहे हैं कि आप लोग एक्हास है कच आख और दूर या नस्दीका कुछ असपड़ी तंहायय क्या एक और यह खुमार है क्या इतबार रह Серपयब्य है आपको कह यह लग रहा है कि अभी भी आपको लग रहा है कि आपके और उनके बीच में जो connection है वो इतना खास इतना special है जितनी भी दूरिया हो जितनी भी नज़दी के आओ चाहे कि इतना भी अकेला रहना पड़ता हो आपको बट आपको उनका इंतजार है और आपको realization है कि आप उनसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हो तो आप ये clearly बता रहे हो उनको दुखाओ दिल में जाते जाते तेरा ऐसा इरादा नहीं छुपा लूंगी मैं हस के आसू ये तेरी खुशी से तो ज्यादा नहीं बापरे तो कही न कही आप लोग बहुत ज़्यादा अपने problems अपने DM के साथ share नहीं करते हो कभी कभी कि भई अगर वो कार्मी के साथ खुश है तो जाकर खुश रही ये बहुत ज़्यादा clear है यहाँ पर जो बिछडे नहीं तो फिर क्या मजाग जरूरी है रहना भी थोड़ी कमी नहीं होगा कुछ भी खतम फिर मुलाकात होगी कभी कितना सुन्दर है फिर मुलाकात होगी कभी आप लोग कह रहे हो कि ये separation नहीं हुआ तो वापस मिलने का मजा ही क्या है कुछ भी खतम नहीं होगा ये realization आपका कितना तकड़ा है यहाँ पर भूँ बहुत strong messages आये है guys बहुत सुन्दर reading रही है I hope आपको भी इतनी ही अच्छी लगी होगी मोहे रंग दो लाल नंत के लाल छेडो ना बस रंग दो लाल बहुत सुन्दर गाना है देखू देखू तुछको मैं हूँके निहाल छू लो कोरा काच मोरा काच सातन नयन भरे क्या रहे निहार बहुत सुन्दर गाना है ये भी मोहे रंग दो लाल आप लोग को भी पता है कि आप लोग चाहते हो कि आप उनसे शादी करो, आपको अपने रंग में रंग दे, आप लोग क्या साथ में रहो, आप काफी रोमेंटिक गाना है, काफी प्रोपोजल जैसा गाना है, कि दीयाप जैसे बोली रही है, कि भाई शादी कर लो मुझसे, बहुत ही सुन्दर, चलिए देखते हैं, गाइस दीयाप इस जवाब देते हैं, आज, फाइव भी प्रोपोजल जैसा लग रहा है, ओ, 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 गाइस मैं गाइड़ नहीं हूँ, सारे गाने लेने के लिए, मैं गाइड़ हूँ, बस एक गाना लेने के लिए, और वो खुल के नहीं आया है, बाकी सारे गाने एकज़ुटेद है कि यह और ओम-धेना और में लिएन दो को फाने स्वाविप्ति हैं इतना हिसार मुंत हारा छुपा है लिए पूर ऐसा आएगा जब हम लोग साथ में रहेंगे और देखो मेरी आखो में तुमारा इह चेरा छुपा है और मैं भी कही ना कही तुमसे इतना ही प्यार करता हूँ और ऐसा दिन हम लोग आएगा जब यूनियन आएगा तो काफी सुनदर मेसेज है गाइज एक ही कार्ड में सारे सवालों के जवाब तो आज के लिए बस इतना ही फिर मिलेंगे कल तब तक के लिए बाई बाई